सो हेलो एवरीवन, आज आईआरबी इंफ्रास्ट्रक्चर का शेयर अपट्रेंड मूवमेंट दिखा सकता है। इसके पीछे के न्यूज़ मैं आपको बताती हूँ और ये भी बताऊंगी क्या इसका स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नज़र आ रहा है एंड क्या इस शेयर की रेजिस्टेंस नज़र आ रही है। सो पूरी वीडियो वॉच कीजिए। पहले हम यहाँ पर देख लेते हैं क्या न्यूज़ है वो जिसके कारण इसमें अपट्रेंड मूवमेंट देखने को मिल सकता है। ये मैं बस आपको एजुकेशनल पर्पज़ से बता रही हूँ। सो यहाँ पर आप देखेंगे कंपनी ने कल अपडेट दिया है नाइन्थ ऑफ सितंबर को। इन्होंने कहा है इनका जो टोल रेवेन्यू है इस टाइम पे, यहाँ पर देखेंगे आप जो इनका टोल रेवेन्यू है इसका जो कलेक्शन है इस टाइम पे इंक्रीज़ हो गया है। ईयरली बेसिस में ये कंपैरिजन है बेसिकली। सो ये इंक्रीज़ हुआ है इस टाइम पे ट्वेंटी परसेंट यहाँ पर ये इंक्रीज़ हुआ है अगस्त ट्वेंटी ट्वेंटी फोर में इस टाइम। मतलब इनका जो रेवेन्यू है टोल कलेक्शन का रेवेन्यू आप देखेंगे फाइव हंड्रेड टू करोड़ का यहाँ पर इनका रेवेन्यू रहा है। ये मिलियंस में है, सो हम फाइव हंड्रेड टू करोड़ कह सकते हैं। और पिछले टाइम यहाँ पर जो इनका रेवेन्यू था, इसको मैं सही से दिखाऊं आपको, आप देखेंगे यहाँ पर पिछले टाइम इनका जो अगस्त में रेवेन्यू था वो फोर हंड्रेड सेवनटीन करोड़ था और इस टाइम पे फाइव हंड्रेड टू करोड़ जनरेट हुआ है। सो ओवरऑल देखा जाए ट्वेंटी करोड़ का यहाँ पर इंक्रीमेंट, ट्वेंटी करोड़ का नहीं ट्वेंटी परसेंट का यहाँ पर ईयर ऑन ईयर बेसिस में इंक्रीमेंट हुआ है इनका कलेक्शन का। सो ओवरऑल ये शेयर नज़र में रह सकता है, आज कुछ मूवमेंट दिखा सकता है। सो पहले हम देख लेते हैं शेयर ने क्या क्या रिटर्न्स हमें प्रोवाइड किए हैं अब तक, और फिर हम चार्ट में जाते हैं। आप देखेंगे यहाँ पर फाइव डेज़ में कुछ रिटर्न्स नहीं थे, नेगेटिव रिटर्न्स थे। एंड वन मंथ में यहाँ पे भी रिटर्न्स इसके कुछ नज़र नहीं आ रहे हैं। पास्ट सिक्स मंथ में भी खास रिटर्न्स नज़र नहीं आ रहे हैं। ईयर टू डेट में ठीक ठाक रिटर्न्स रहे हैं फोर्टी एट परसेंट और वन ईयर में यहाँ पे भी ठीक ठाक रिटर्न्स हैं एटी वन परसेंट। आप देखेंगे फाइव ईयर्स में सही रिटर्न्स है वैसे six hundred fifty nine percent and all time में आप देखेंगे टू हंड्रेड नाइनटीन परसेंट या टू हंड्रेड ट्वेंटी परसेंट इसके रिटर्न्स रहे हैं। ओवरऑल रिटर्न्स इसके आजकल में तो ज़्यादा अच्छे नज़र नहीं आ रहे हैं, फाइव इयर्स में वैसे सही रिटर्न्स ये प्रोवाइड कर रहा है। सो चलिए डायरेक्टली हम यहाँ पर चार्ट पे चलते हैं, क्या इसका सपोर्ट रेजिस्टेंस निकल कर आ रहा है ये बताते हैं आपको। सो यहाँ पर ये मैं आपको शॉर्ट टर्म पर्सपेक्टिव के हिसाब से बता रही हूँ। वैसे आज थोड़ा अपट्रेंड मूवमेंट ये दिखा सकता है। Sixty one point eight eight rupees में इसकी क्लोजिंग हुई है। इसका जो स्ट्रॉन्ग सपोर्ट नज़र आ रहा है वो है सिक्सटी रुपीज़ का यहाँ पर, ठीक है।
और जो इसकी एक रेजिस्टेंस है ये है 64.80 रुपीज़ के अराउंड। अगर ये यहाँ पर सस्टेन करता है तब अच्छा खासा थोड़ा अप ट्रेंड मूवमेंट और दिखा सकता है। सो फर्स्ट टारगेट हम यहाँ पे 64 के समथिंग कह सकते हैं एंड सेकंड टारगेट यहाँ पे 68 रुपीज़ के अराउंड कह सकते हैं। अगर ये 68.70 या 60 के अबाव सस्टेन करता है, 68.70 के अबाव, तब यहाँ पर अच्छा टारगेट और दिखा सकता है ये। आप लोग चाहें तो लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव से भी होल्ड करने का सोच सकते हैं या बाय करने का सोच सकते हैं। सो अभी यहाँ पर एक दो रुपये का ही यहाँ पर लो रिस्क है, हाई गेन आप लोग कर सकते हैं। तो आप लोग अपने ओन रिस्क में फ्रेश एंट्री लेने का सोच सकते हैं शेयर में। आई होप आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को भी लाइक कर दीजिए। Thanks for watching this video.